वेडी कुड मॉनिंग चिल्रेंस तुड़े आं गोईंग तो टीच यू चाप्टर नामबर एलेवन देज माई हाउस माई हाउस घर क्यों चाहिए आपको और उसकी क्या होती है उन सब के बारे में आच्छाम आपको बताएंगे अच्छा सबसे पहले हाउस आपको क्यों चाहिए होता है हाउस आपको आप घर में क्यों रहते हैं ना घर रहे जाते हैं आप बहुत सारी चीज़ों से प्रोटेक्टर नटाते हैं तो इसलिए आपको घर की जुरत है हाउस एक ऐसी बिल्डिंग है जहां पर हम रहते हैं अपनी फैमिलीज के साथ हाउस हाउस की क्या के इंपोर्टेंट वर्क है देखें प्रोटेक्ट अस फ्रॉम हीट कोल्ड रेइन एंड गर हमें हीट से याने की धूप से ठंड से बारिश से और तेज तूफान से सेफ रखता है प्रोटेक्ट अस फ्रॉम वाइल अनिमल अगर कोई जंगली जानवर आ चायते है तो आप कहां चुप होगे जाके घर में ही ना तो हमें वो प्रोटेक्ट भी करता है बाहर जंगली जानवरों से ओके सो हेर यूँ दिफरेंट टाइप ओ फफ एक ये होज है एक ये भी होज है और ये भी होज है ये डिफरेंट टाइप के हाउज है गाउं तो हुट कीम से बने हुते हैं? मढ, स्ट्रॉ यानोग भाना भीच मॉट ve Juline बूट, मिन हुट याने मुट्री, गंकूर के दो inappropriate, वाले मुट्री बाइन चीज़व से उनिकर हने एभानाних गच्चा-षूव जुट सब काउस के बने हुट यह जाना है नहीं होते इसे लिए से हम temporary house भी बोलते हैं समझ मैं क्या बोलते हैं temporary house भी बोलते हैं किसको कच्छा house को temporary house भी बोलते हैं some houses are made of bricks कुछ house होते हैं जो किसके बने होते हैं bricks के steel से cement से और wood से इन सब चीजों से भी कुछ घर बने होते हैं such houses are called इन घरों को हम क्या बोलते हैं पक्का house क्या house बोलते हैं ने पक्का house houses in town and cities आर पक्का house टाउन्स में और cities में जो भी घर बने होते हैं वो कौन से घर होते हैं पक्का house होते हैं ठीक है पक्का house are very strong house इसे लिए एसे हम permanent house भी बोलते हैं क्या बोलते हैं पर्मानेट house this is all for today in our next video we'll talk about the पक्का house and their types have a great day stay home stay same